कल रात जो मेरे साथ हुआ वो मैं वर्ड्स के अंदर बता नहीं सकता। मेरे सामने से एक बंदा हमारे घर से गाड़ी चुरा के ले गया और जिस टाइम वो गाड़ी चुरा रहा था मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता था कि गाड़ी चोरी हो रही है। और उस दौरान मेरे कुछ एक्शंस थे जिसने मुझे थोड़ा सेफ भी कर दिया। इस पूरे इंसिडेंट का जो आउटकम है वो बहुत ज़्यादा ख़राब भी हो सकता था। सो अभी रात के दो बज के आठ मिनट पे ये बंदे को देखो, पूरे काले कपड़ों में ऊपर से लेके नीचे तक इसने ब्लैक मास्क तक पहन रखा है और काले रंग का ही बैग ले रखा है जिसके अंदर ये कुछ कर भी रहा है, क्योंकि इसको पता था कि मैं अपने ठिकाने पे पहुंच चुका हूँ। ये लोग क्या है, आपकी एक्टिविटी नोट करते हैं कि आपकी गाड़ी किस टाइम आप यूज़ नहीं करते। तो इसने देखा होगा दो बजे के अराउंड गाड़ी फ्री होती है, तो ये आया हमारे घर के बाहर और देखो सीधा कार की साइड जाना उसने स्टार्ट कर दिया। और ये जो गाड़ी आपको दिख रही है मैंने पिछले व्लॉग में भी दिखाई थी, दोस्त ने अभी ली है होंडा अकॉर्ड 2018, तीस चालीस हज़ार डॉलर की गाड़ी है, बंदे ने शौक से ली है। और ये लोग आके देखो कितनी ईजिली इसको चुराने वाले हैं। अभी आगे आपको वीडियो के अंदर दिखाते हैं कि इस बंदे के पास जो बैग में सामान है ना, उससे ये एक मिनट में गाड़ी की की को कॉपी करके और उड़ा के ले जाएगा। बंदे ने पहले अपनी सारी सराउंडिंग चेक करी और देखो घर के आगे से होके आया पूरा कि कोई बंदा तो नहीं खड़ा बाहर। और अब आप ना सेकंड्स नोट करो, हैरान करने की बात है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ सेकंड में बंदे ने गाड़ी स्टार्ट कर ली, कोई कांच नहीं तोड़ा, कुछ भी नहीं किया, सिर्फ फ्रिक्वेंसी कॉपी करी। और टेक्नोलॉजी का देखो किस तरीके से गलत यूज़ हो रहा है। और अभी भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई है, अभी तो सिर्फ ये गाड़ी के अंदर गया है। अब जो है ना इसकी मेन टास्क शुरू होगी कि गाड़ी को स्टार्ट करना है, क्योंकि गाड़ी बिना सेंसर वाली की के स्टार्ट नहीं होगी। तो अब ये बंदा डुप्लीकेट करने में लगा है चाबी या जो भी है, क्योंकि चाबी जो है किचन में पड़ी है ओरिजिनल। तो अब ओरिजिनल चाबी की फ्रिक्वेंसी को ये कैच कर लेते हैं बाहर से ही। अब बैग के अंदर इसके कोई इंस्ट्रूमेंट होगा। अब इसने खिड़की खोलनी है और बैग बाहर रख देना है ज़मीन पे। I don't know भागने के लिए रखा है या फिर वही फ्रिक्वेंसी कॉपी करने के लिए कि अंदर रेंज आ नहीं रही होगी फ्रिक्वेंसी वाली। और इतने में ही मेरी एंट्री होती है बाहर। और आप देखना भाई इतना भयंकर सीन है ना ये, बाद में रियलाइज़ हुआ मेरे को कि ये देखना आप स्क्रीन पे, मैं स्लो मोशन में करके दिखाता हूँ। ये मैं बाहर आया, उस बंदे ने मेरे को नोटिस किया कि कोई आ गया। और ये गाड़ी जो निकल के जा रही है ना, ये गाड़ी नेबर्स की है, ये भी राइट साइड में लगेगी अभी पार्किंग में जाके। और मैं पीछे मुड़ा गेट लॉक करने के लिए, उसने मेरे को देखा, जल्दी से बैग अपना जो है गाड़ी के अंदर ले लिया। और ऐसे ही मैंने फिर देखा कि भाई ये गाड़ी का गेट खुला हुआ है और देखो अब ये गाड़ी का गेट बंद हो रहा है। तो मेरे को लगा भाई सचिन कार में बैठा है और रात का टाइम है, ये ड्राइववे पे गाड़ी लगा रहा है क्योंकि रोड पे लगी हुई है। तो मैं अपनी गाड़ी की तरफ चल के जाना मैंने स्टार्ट कर दिया कि वो रुक जाए, गाड़ी लगाए ना, कि मैं गाड़ी निकाल लूँ पहले। बट जैसे ही मैं अपनी गाड़ी की तरफ जाऊँगा, गाड़ी भैया स्टार्ट होती है। ये देखो अब आपको फ्लैश दिखेगी और ये एक बंदा गाड़ी भगा लेता है। तब मेरे को जाके समझ आती है भाई मामला तो ख़राब हो गया।
और मैं कन्फ्यूजन में हूँ कि हुआ क्या ये। बंदा फिर ना ऑलवेज स्टॉप से बिना मतलब गाड़ी रोक के चौराहे पे और गाड़ी भगा के ले जाता है। तब मेरे को समझ में आ जाती है कि कहानी ख़राब है। तो भाई उसके बाद मैं अंदर आता हूँ और मेरे को धीरे धीरे रियलाइज होना स्टार्ट होता है कि एक क्राइम हो रहा था, कोई चोर है जो गाड़ी चोरी कर रहा था और मौके पे मैं सामने पहुंच गया। मेरे दिमाग में ये थॉट आया कि मेरा दोस्त गाड़ी अपनी पार्किंग में लगा रहा है, इसीलिए मैं अपनी गाड़ी की तरफ जाना मैंने स्टार्ट कर दिया कि चलो वो गाड़ी पीछे ना लगाए। अगर मेरे को गाड़ी ना निकालनी होती और मैं यही सोचता कि चल मैं उससे पूछ के आता हूँ जाके वो कहाँ जा रहा है, तो सिचुएशन बहुत ज़्यादा गलत भी हो सकती थी, क्योंकि उस इंसिडेंट में जो चोर होता है वो भी घबरा जाता है, उसके पास कोई भी वेपन हो सकता है, गन वगैरह होना बहुत कॉमन है and they can shoot you, और वो उस टाइम आपका कुछ भी हार्म कर सकते हैं। न्यूज़ में हमें बहुत कुछ ऑलरेडी सुनने को मिलता है और मैंने लास्ट वीडियो के अंदर भी ये चीज़ मेंशन करी थी कि मेरे को बहुत डर लगता है। अभी एक इंटरनेशनल स्टूडेंट के साथ भी यही सीन हुआ था, तो सारे मेरे दोस्त यही कह रहे थे कि भाई तू बाल बाल बचा है, अच्छा हुआ तू सामने की तरफ नहीं गया, अपनी गाड़ी की तरफ जाना तूने स्टार्ट कर दिया। तो उसके बाद भाई मैं अपने दोस्त को बाहर बुला के लाया, आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो भाई को नींदों में मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने की ट्राई कर रहा था कि बंदा ऐसे करके गाड़ी भगा के ले गया। तो उसने बोला सचिन ने कि मेरी कार में तो एयर टैग था, तो वहाँ से भाई हमें लगा कि गाड़ी को हम ट्रैक कर सकते हैं। तो भाई उसके बाद हमने अर्चित को भी उठा लिया कि हमें एयर टैग की लोकेशन दिख नहीं रही, आधे घंटे पहले की दिखा रहा है और यहीं की दिखा रहा है जहाँ पे गाड़ी खड़ी थी। तो हमने सोचा कहीं पे उसने एयर टैग निकाल के फेंक ना दिया हो, हमने रिकॉर्डिंग तो देखी नहीं थी कि वो कितनी देर से गाड़ी के पास था। फिर भाई जब हमें कोई भी अपडेट नहीं दिखा फ़ोन के अंदर कि गाड़ी की लोकेशन नहीं दिख रही, पुरानी लोकेशन ही दिखा रहा है, फिर हम अंदर आ गए सब। तो भाई हमने फिर पुलिस को भी बताना था कि गाड़ी वाड़ी चोरी हो गई, तो आके हमने 911 कॉल करी और उन्होंने हमसे पूछा कि भाई इमरजेंसी है, कोई ब्लड व्लड आया है या हेल्थ इमरजेंसी है, क्या सीन है। तो हमने बताया कि भाई इस तरीके का इंसिडेंट है। तो उन्होंने कहा कि नॉन इमरजेंसी वाले पे आप कॉल करो। फिर सचिन ने बात बात करी, कंप्लेन वगैरह लिखाई कि हमारी गाड़ी उठ गई है। तो उसके बाद भाई ठीक दो घंटे बाद आप स्क्रीन पे देख सकते हो पुलिस वाले आते हैं सुबह चार एक बजे। तो भाई सचिन भाई फिर जाता है पुलिस वाले से मिलने और पुलिस वाले भाई दो घंटे बाद आए हैं अब इंसिडेंट वगैरह के बारे में पूछने। तो बेसिकली उन्होंने वेरीफाई करना होता है कि आपने फ़ोन पे ये सारी चीज़ें बोली हैं तो क्या सच में एक्चुअल में ये सारी चीज़ें हुई है। तो बारिश पड़ रही थी उस टाइम, तो पुलिस वाला पूछता है कि साइड में जाके बातें करते हैं। तो इन्होंने अभी गैराज के सामने खड़े होकर सारी बात बात करी होती है और सचिन भाई अपना सारे जो प्रूफ वगैरह जो वीडियो आपने भी देखी वो भी पुलिस वाले को पकड़ा देता है। टाइम आपको सारे इंसिडेंट का ऊपर राइट कॉर्नर में दिख रहा होगा, ये सारी चीज़ें हुई हैं चार बज के बीस मिनट पे। तो अब तक का स्टेटस ये था कि एयर टैग में कहीं पे भी लोकेशन नहीं आ रही थी, but things got changed at eight A M. तो भाई उसके बाद होता ये है कि एयर टैग पे एक लोकेशन मिलती है हमें कि हो सकता है शायद गाड़ी उस जगह पे है। तो जल्दी से हम फिर कॉल करते हैं पुलिस को और पुलिस को वो लोकेशन दे देते हैं और पुलिस हमें ये बोलती है कि आप उस लोकेशन पे मत जाना, it's not safe. और लगभग एक डेढ़ घंटा हो चुका है, हमें कोई अपडेट भी नहीं मिला। सो बेसिकली हो सकता है उसने या तो एयर टैग कहीं निकाल के फेंक दिया होगा, उसे मिल गया होगा, और जो भी रहेगा मैं आगे आपके साथ अपडेट शेयर भी कर दूंगा। बट ये जो पूरा रिंग चल रहा है ना, ये चीज मैंने आपको पहले भी बताई थी, ठीक इसी जगह से जहाँ पे ये आपको फोर्ड वाला दोस्त का पिक्का दिख रहा है ना, यहाँ से भी लास्ट टाइम हमारे घर से ही एक गाड़ी चोरी हुई थी। सैम फ्रेंड था हमारा, इसके पास होंडा सिविक थी टूरिंग मॉडल, तो ये भी इसी टाइम ऑलमोस्ट डेढ़ दो बजे के अराउंड ही हमारे घर से चोरी हुई थी। तो आप देख सकते हो लोग कितने खुले चल रहे हैं। हमने जो ये चीज नोटिस करी है ना कि दोनों चाबी में कीलेस एंट्री थी, और ये चीज हमने यूट्यूब पे भी देखी है कि कीलेस एंट्री वाली जितनी भी कारें होती है ना, जो कि बटन से खुल जाती हैं और पुश बटन स्टार्ट होती हैं, तो उसके अंदर ये ऐसे फ्रिक्वेंसी कॉपी कर लेते हैं और विद इन सेकेंड्स आपकी गाड़ी आपके ड्राइववे से उठा के ले जाते हैं। सो उस टाइम तो मेरे को कुछ नहीं हुआ, बाद में मैं बहुत ज्यादा डर गया कि भाई वो कहते हैं ना कि जिस टाइम वारदात हो रही थी गलत टाइम पे गलत जगह पे पहुंच गया। तो वही है गाइस, मैं यही बोलूंगा कि सेफ रहो। ये जो रॉबरीज वगैरह का सीन है ना, ये बहुत ज्यादा चल रहा है इस टाइम पे। काम वाम की आपको पता है ये प्रॉब्लम पहले ही चल रही है। सो वही है, मैंने लास्ट वीडियो के अंदर भी यही मैसेज दिया था कि अपनी सेफ्टी का आपको खुद को ही ध्यान रखना है। एक दो नेगेटिव कमेंट भी आए थे मेरे लिए कि मैं बहुत ज्यादा ओवर प्रिकॉशियस हो रहा हूँ, ऐसे सबके साथ ही थोड़ी ना कुछ होता है। तो आप खुद देख लो, एक हफ्ता ही निकला था और सच में मैंने खुद ने भी इस तरीके की चीज विटनेस कर ली। और बाकी मैंने जैसे कि आपको बताया, जो भी अपडेट आएगा मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बट जाने से पहले वही मेरा सेम मैसेज है guys, stay aware, stay alert.